Alright, welcome back. Well, आज के हमारे कोर्स की सेकेंड वीडियो है। इससे पहले कि अगर आपने वीडियो को नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिर आइए शुरू करते हैं। सो, कोर्स का बाकायदा आगाज़ करूं उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि ये तीन topics, what is ledger, what is Hyperledger and what is Hyperledger fabric, तो ये तीन टॉपिक्स जो है हम लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं। And today our topic is introduction to Hyperledger. तो फिर आइए शुरू करते हैं। So Hyperledger is an open source umbrella project. तो ये तमाम हम पढ़ चुके हैं पीछे, लेकिन यहाँ पे बताना ज़रूरी था तो रिदम बनाने के लिए। सो, मैं आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये एक ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है, विच मीन्स कि कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकता है, राइट। किसी किस्म की कोई फ़ी नहीं है, कोई लाइसेंस वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी डाउनलोड कर सकता है और इसका ईजीली इस्तेमाल कर सकता है, right. Umbrella project which means कि इसके अंडर में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आते हैं जो कि हम आहिस्ता आहिस्ता कवर करेंगे, राइट। अब अगर मैं बात करूँ इसका मोटिव या फिर गोल की बात करूँ तो बेसिकली इसका गोल ये है कि ये ऑफर कराती है ऐसे सूटेबल फ्रेमवर्क, गाइडलाइन, टूल्स, लाइब्रेरीज को जिसकी मदद से, ठीक है, ओपन सोर्स ब्लॉकचेन बिल्ड हो सके, राइट। बहुत ही सिंपल है। अब अगर मैं बात करूं कब ये स्टार्ट हुई, और it started from 2015 from the Linux Foundation, जो कि इसमें इंट्रोड्यूस करवाया ट्वेंटी दो हज़ार पंद्रह के अंदर 2015 में लिनक्स फाउंडेशन ने, राइट। ओके, अब अगर मैं आगे मजीद बात करूं तो ये कोई स्पेसिफिक नहीं है कि ऐसा नहीं है कि ये जो ब्लॉकचेन है या फिर ये जो Hyperledger है वो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक इंडस्ट्री के लिए हो, नहीं, ऐसा नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ आईटी के लिए नहीं है, ये क्रॉस इंडस्ट्रीज वगैरह के लिए भी है। मींस के सप्लाई चेन के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो, फाइनेंस इंडस्ट्री के अंदर इसका बहुत बड़ा यूज़ कर सकते हो आप, और ट्रैकिंग वगैरह के लिए कर सकते हो। लाइक जैसे हमारी कोरियर सर्विस है ना, तो वहाँ पे भी आप बिल्कुल देख सकते हो कि अपना ऑर्डर जो है, अपना पार्सल ट्रैक कर सकते हो, उसकी लोकेशन देख सकते हो और तमाम चीज़ें जैसे कि कंपनी से ओरिजिनल ही है कि नहीं है, उसी कंपनी से निकला है जहाँ से आपने बुक किया है, राइट। और उसके बाद बात करें आईटी, तो आईटी के अंदर तो बहुत ही बड़ा रुझान है इसके अंदर। सो, इस तरीके से मल्टी मल्टी प्रोजेक्ट्स के लिए, राइट। सो अब मज़ीद अब हम थोड़ा सा बढ़ते हैं आगे और इनके जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको समझते हैं कि उनके पास जो हमने जैसे बताया ना, एक अम्ब्रेला प्रोजेक्ट है जिसके अंदर में बहुत सारे प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर लाइब्रेरीज भी है, टूल्स भी है, frameworks भी है। सो अब उसको हम कवर कर रहे हैं।